नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Daily news analysis 10 December 2021। आज के इंपॉर्टेंट न्यूज़ कौन कौन सा है चेक करते हैं। सबसे पहले headlines. PM Modi pays tributes to Rajaji. देखिए हमारे last governor general of India C Rajagopalachari ji का जन्मदिन है आज, तो उनके बारे में बेसिक डिटेल्स। फिर दो साल हो गया सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट पास होके पार्लियामेंट में, अब तक रूल्स नोटिफाई नहीं हुआ है, तो उसके बारे में देखेंगे। फिर फार्मर्स प्रोटेस्ट खत्म होने वाला है, फार्मर्स ने डिसाइड किया अभी के लिए प्रोटेस्ट खत्म कर देते हैं। तो फार्मर्स एंड सेंटर के बीच में जितने भी फार्मर्स का डिमांड अप्रूव हुआ है सेंटर की तरफ से, वो कौन कौन से हम देखेंगे। फिर देखिए दोस्तों, Google year in search 2021, Google की तरफ से एक डाटा रिलीज हुआ है। बेसिकली 2021 में सबसे ज़्यादा गूगल सर्च कौन से टॉपिक के ऊपर हुआ वो देखेंगे हम। फिर Save Chamundi Hills कैंपेन के बारे में देखेंगे, ये बेसिकली कर्नाटका में मैसूर में हो रहा है। फिर more cyclones in Arabian Sea in recent years, ये बेसिकली पार्लियामेंट में क्वेश्चन आवर में मिनिस्टर से क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछा गया था, तो इनका रिप्लाई में ये बताया है कि more cyclones in Arabian Sea in recent years, Arabian Sea में साइक्लोन्स की जो फ्रीक्वेंसी है वो रीसेंट कुछ ईयर्स में ज़्यादा हुआ है। तो इसमें काफ़ी कुछ सीखने को बहुत अच्छे अच्छे पॉइंट्स है, वो देखेंगे। फिर finally international anti corruption day 2021, ये 9 दिसंबर को ऑब्जर्व किया था। तो इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे का थीम, हिस्ट्री, सिग्निफिकेंस, ये सारी चीज़ें हम देखेंगे। तो आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन, चैनल को अब तक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर बन सकते हो ज्वाइन बटन के थ्रू। शुरुआत करते हैं दोस्तों, सबसे पहला news, tributes to Rajaji on his birth anniversary. C Rajagopalachari, last governor general of India, उनका वन फोर्टी थर्ड बर्थ एनिवर्सरी आज है, तो हमारा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने उनको याद किया है, इनके contributions to the freedom struggle, administrative and intellectual prowess के बारे में बोला है। सी राजगोपालाचारी महात्मा गांधी के क्लोज एसोसिएट थे, पर वो कांग्रेस को अपोज करते थे, इसलिए इन्होंने कांग्रेस से अलग होकर स्वतंत्र पार्टी फाउंड किया था। इनकी पार्टी मार्केट बेस्ड इकोनॉमी को प्रमोट करता था। मार्केट बेस्ड इकोनॉमी एक नया प्रिंसिपल था उस टाइम के लिए। वैसे मार्केट बेस्ड इकोनॉमी मतलब क्या होता है? ऐसा एक इकोनॉमिक सिस्टम जहां इन्वेस्टमेंट, प्रोडक्शन एंड डिस्ट्रीब्यूशन से रिगार्डिंग जितने डिसीजंस हैं वो सारे price signals created by the forces of supply and demand के ऊपर होगा। मेरा कहने का मतलब है मार्केट ट्रेंड के ऊपर, मार्केट में किस तरह सप्लाई एंड डिमांड का फोर्सेस चल रहा है वो सब देखते हुए इकोनॉमिक डिसीजंस लेगा। आप बोल सकते हो इंडियन जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है वो भी थोड़ा बहुत मार्केट ड्रिवन इकोनॉमी के ऊपर चलता है। मतलब देखिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी होता है वो कैसे अपना डिसीजंस लेता है? बेसिकली वो repo rate, reverse repo rate, bank rate, SLR, CRR, ये सब के ऊपर डिसीजंस लेता है। बाई मंथली जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी होता है वो भी तो ये देखते हैं ना मार्केट में डिमांड कैसा है, सप्लाई कैसा है, बेसिकली सर्कुलेशन ऑफ मनी कितना है, तो उसके हिसाब से वो रेट्स डिसाइड करते हैं ताकि सबको बैलेंस में रखे। ठीक है, तो 100% आप नहीं बोल सकता इंडिया एक मार्केट बेस्ड इकोनॉमी है, फिर भी थोड़ा बहुत मार्केट बेस्ड डिसीजंस रहता है या फिर मार्केट ड्रिवन डिसीजंस रहता है हमारा भी। ठीक है, तो वो छोड़िए, अब हम चक्रवर्ती राजागोपाल आचार्य जी के बारे में बेसिक डिटेल्स देखेंगे। इनको राजाजी भी बोलते हैं, सीआर भी बोलते हैं and also known as Mutharignar Rajaji. वो एक इंडियन स्टेट्समैन थे, राइटर थे, लॉयर भी थे एंड एक इंडिपेंडेंस एक्टिविस्ट भी थे। ये तमिलनाडु से बिलोंग करते थे, ठीक है। He was the last governor general of India, ये बात आपको पता है। एंड ऐसे भी बोल सकते हैं he was the first Indian born governor general. देखिए जितने भी गवर्नर जनरल रहे हमारा देश में वो सारे ब्रिटिश बॉर्न रहे हैं। आपको पता है लास्ट जो लॉर्ड माउंटबैटन थे वो भी तो ब्रिटिश थे। तो C Rajagopalachari first Indian born governor general of India भी था, ठीक है। आप देखिए इन्होंने क्या-क्या पोर्टफोलियोज होल्ड किया है। Leader of the Indian National Congress रहा है, premier of the Madras presidency रहे हैं, governor of West Bengal, minister for home affairs of the Indian Union and chief minister of Madras state. तो इतने पोजीशंस इन्होंने होल्ड किए हैं। आप देखिए इन्होंने स्वतंत्र पार्टी फाउंड किया था, ये मैंने आपको बता दिया। And he was one of the first recipients of India's highest civilian award Bharat Ratna. India का highest civilian award Bharat Ratna. इनके फर्स्ट रेसिपिएंट्स कौन-कौन थे? तीन एमिनेंट पर्सनालिटीज को मिला था। एक है ऑब्वियसली चक्रवर्ती राजागोपालाचारी जी, फिर डॉक्टर सर्वेपल्ली राधाकृष्णन और डॉक्टर सी वी रामन। तो one of the recipient C Rajagopalachari थे। And during his life time he also acquired the nickname mango of Salem. ठीक है, सेलम तमिलनाडु का एक डिस्ट्रिक्ट है, तो इनको मैंगो ऑफ सेलम भी कहते थे, राइट। तो पेपर 5 जनरल स्टडीज 4 में human values, lessons from the lives and teachings of great leaders, reformers and administrators में ये पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगा। अगला न्यूज है फार्म एजिटेशन कॉल्ड ऑफ। देखिए फाइनली फार्मर्स प्रोटेस्ट बंद होने वाला है after 380 days of protest at borders of Delhi. इस दिन को फार्मर्स विजय दिवस मनाने वाले हैं। तो जो प्रोटेस्टिंग फार्म यूनियंस का जो जॉइंट प्लेटफॉर्म है संयुक्त किसान मोर्चा, इन्होंने ये अनाउंस किया है कि सेंट्रल गवर्नमेंट का जो प्रपोजल है, मतलब फार्मर्स के जितने डिमांड्स है उन्हें सॉल्व करने का सेंट्रल गवर्नमेंट का जो प्रपोजल है इनको वो एक्सेप्ट किया है और ये ईयर लॉन्ग एजिटेशन को बंद करने का फैसला भी लिया है। ये यूनियंस अगेन मीटिंग कंडक्ट कराएँगे जनवरी 15 को। बेसिकली ये जो सेंटर की कमिटमेंट्स हैं इसके ऊपर मॉनिटर एंड रिव्यू करने के लिए, मतलब कितना हद तक सेंटर ने फुलफिल किया है ये कमिटमेंट्स, ये देखने के लिए जनवरी 15 को वो अगेन एक मीटिंग कंडक्ट कराएँगे, ये बोला है। अब हम ये देखते हैं दोस्तों फार्मर्स की तरफ से क्या-क्या डिमांड्स रहा है। Basically 95% of the demand centre ने एक्सेप्ट किया है। हम देखते हैं मेजर डिमांड्स क्या-क्या है। सबसे पहला withdrawal of all agitation related cases. देखिए फार्मर्स प्रोटेस्ट के द्वारा जितने एजिटेशन रिलेटेड केसेस रजिस्टर हुआ है बाय सेंट्रल गवर्नमेंट एजेंसीज, वो सारे विड्रॉ करना है। दूसरा कॉम्पनसेशन टू ऑल फैमिलीज। देखिए फार्मर्स प्रोटेस्ट के दौरान पिछले एक साल में काफ़ी फार्मर्स का डेथ हुआ है, करीब 700 से ज़्यादा फार्मर्स का डेथ हुआ है, उनकी फैमिलीज को एडिक्वेट कॉम्पनसेशन देना है सेंटर की तरफ से। तीसरा no criminal liability to farmers in case of stubble burning. देखिए स्टबल बर्निंग जो एग्रीकल्चरल क्रॉप क्रॉप रेसिड्यू जलाने का जो प्रोसेस है काफ़ी सारे फार्मर्स करते हैं, तो ये स्टबल बर्निंग को पिनलाइज करने का एक प्रोविजन था वैसे फार्मर्स ये जो नया बिल आया था, वैसे आप ये तीनों बिल कैंसिल हो गया तो उसके ऊपर ज़्यादा टेंशन नहीं है। पर फार्मर्स ने ये भी बोला है कोई क्रिमिनल लाइबिलिटी नहीं होनी चाहिए फार्मर्स के अगेंस्ट अगर वो स्टबल बर्न भी कर रहा हो, ठीक है। वैसे एक रिपोर्ट भी आया था कि दिल्ली में जो पोल्यूशन हो रहा है उसका मेजर पोर्शन स्टबल बर्निंग से नहीं हो रहा है, मेजर तो इंडस्ट्रियल एंड व्हीकुलर पोल्यूशन जो हो रहा है, गाड़ियों से जो धुआं निकलती है वो सबकी वजह से हो रहा है करके, पर स्टबल बर्निंग से भी होता है, ऐसा नहीं कि स्टबल बर्निंग से पोल्यूशन नहीं होता है। फिर भी फार्मर्स का डिमांड यह है कि नो क्रिमिनल लाइबिलिटी, कोई क्रिमिनल लाइबिलिटी नहीं, नहीं होनी चाहिए फार्मर्स के अगेंस्ट स्टबल बर्निंग के लिए। एंड फोर्थ है government has to discuss the electricity amendment bill. देखिए इलेक्ट्रिसिटी अमेंडमेंट बिल भी लेके आया था ना फार्मर्स बिल के थ्रू, तो अगर आप electricity amendment bill, sorry farmers bill में शायद इलेक्ट्रिसिटी अमेंडमेंट बिल नहीं था, सॉरी, तो इलेक्ट्रिसिटी अमेंडमेंट बिल जो लेके आया है गवर्नमेंट, आपको वो पार्लियामेंट में पेश करने से पहले हमारे साथ डिस्कस करना होगा, समझे आप। इलेक्ट्रिसिटी अमेंडमेंट बिल पार्लियामेंट में आप पुटअप करने से पहले ये जो फार्मर्स यूनियन है उनके लीडर से आपको डिस्कस करना होगा, उसमें क्या-क्या प्रोविजन है, उसके बाद ही आप पार्लियामेंट में वो पेश करेंगे, राइट। अगला मिनिमम सपोर्ट प्राइस के बारे में, वैसे दोस्तों फार्मर्स यूनियन का एक सबसे इंपॉर्टेंट डिमांड वो रहा है एमएसपी को लीगलाइज करना है, बेसिकली लॉ बनाना है। वैसे आपको पता है ना MSP statute, statutory, statutorily backed up नहीं है हमारे देश में, ठीक है, वो गवर्नमेंट प्रोवाइड करता है वो अलग बात है, कोई स्टैट्यूटरी बैकअप नहीं है या फिर एक लॉ नहीं है एमएसपी ऐसे देना है करके, ठीक है। तो उसके बारे में अभी डिस्कशन चलेगा और भी चलेगा, तो एक कमेटी फॉर्म होगा जिसमें फार्मर्स रिप्रेजेंटेटिव्स भी होंगे, right. And number 6, the ongoing policy of MSP and its procurement in country will continue as it is. जैसे फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के द्वारा गवर्नमेंट जो ग्रेन्स प्रोक्योर करता है एमएसपी में, वो जो सिस्टम है वो कंटिन्यू रखना है, उसको बंद नहीं करना है, जैसे चल रहा है उसे चलने दो। मतलब फार्मर्स अभी जो प्रोक्योरमेंट हो रहा है उस पर खुश है, ठीक है, तो वो जो है कंटिन्यू रखना है। तो इतने डिमांड से फार्मर्स की तरफ से, इसमें मैक्सिमम गवर्नमेंट ने अनकंडीशनली एक्सेप्ट किया है, इतना तो आपको पता होगा। अब तो दोस्तों जैसे जैसे टाइम बीतता जाएगा आगे तो नए नए डिमांड्स आते रहेंगे और नए नए पॉलिसीज भी आएंगे गवर्नमेंट की तरफ से, इसमें कोई डाउट नहीं है, तब हम डिस्कस करेंगे इसके बारे में, ठीक है। So paper 3 general studies 2 government policies and issues arising out of their implementation, ये सारे टॉपिक में आपको ये पर्टिकुलर न्यूज काम आएगा। अगला न्यूज है campaign launch to Save Chamundi Hills. सबसे पहले चामुंडी हिल्स के बारे में देखते हैं। देखिए चामुंडी हिल्स कर्नाटका स्टेट में मैसूर से 13 किलोमीटर ईस्टर्न साइड में लोकेटेड है। चामुंडी हिल्स नाम चामुंडेश्वरी टेम्पल से आया है। चामुंडेश्वरी टेम्पल एकदम पीक में है चामुंडी हिल्स का। ये हिल्स का एवरेज एलिवेशन 1060 मीटर्स है, मतलब करीब 1 किलोमीटर का एलिवेशन है। तो this temple was patronized for centuries by Mysore rulers. जितने भी मैसूर रूलर्स रहा है दोस्तों, उनके रूलर्स ने ये टेंपल को पैटर्नाइज किया था। कृष्णा राजा वोडेयार थ्री के टाइम पर ये टेंपल का रिनोवेशन भी हुआ था, मतलब 1827 में, राइट। आप देखिए ये जो चामुंडेश्वरी टेंपल एक फेमस टूरिस्ट डेस्टिनेशन भी है, उधर गॉडेस चामुंडी डीटी है। And the main hill itself features an ancient stone stairway of 1008 steps leading to its summit. Basically Chamundi hills चढ़ने के लिए उधर स्टेप्स बनाए रखा है, 1008 स्टेप्स है, एकदम आप समिट तक पहुँच सकते हो, ठीक है। तो उधर ये जो समिट आप जैसे चढ़ोगे 1008 स्टेप्स है, उसमें जैसे हाफ हो जाएगा, मतलब कम से कम 500 स्टेप्स होने के बाद उधर एक स्टैचू है बुल नंदी का। बुल नंदी के बारे में आपको मालूम है, व्हीकल ऑफ लॉर्ड शिवा है। ये जो बुल नंदी का स्टैचू है that is 4.9 metre tall and 7.6 metre long. एक single piece of black granite से कार्व्ड आउट किया है। बेसिकली एक सिंगल पीस ऑफ ग्रेनाइट से बनाया हुआ है नंदी का ये जो स्टैचू है, ठीक है। आप देखिए टेम्पल का स्ट्रक्चर क्वाड्रेंगुलर स्ट्रक्चर है and the key feature is the statue of Mahishasura. एक स्टैचू ऑफ महिषासुरा भी है चामुंडेश्वरी टेम्पल में। तो ये सब डिटेल्स है दोस्तों बेसिकली चामुंडी हिल्स के बारे में, या फिर चामुंडी हिल्स में जो चामुंडेश्वरी टेम्पल है उसके बारे में। अब हम न्यूज पर आते हैं दोस्तों। बेसिकली दोस्तों हुआ क्या है, गवर्नमेंट का pilgrimage rejuvenation and spiritual heritage augmentation drive के बारे में आपने सुना होगा, प्रसाद। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, holistic development of identified pilgrimage destinations. जितने भी पिलग्रिमेज डेस्टिनेशन है इंडिया में उसका होलिस्टिक डेवलपमेंट, इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट, ये सब ऑब्जेक्टिव है pilgrimage rejuvenation and spiritual heritage augmentation drive का। अब प्रॉब्लम क्या हुआ ना दोस्तों, ये चामुंडी हिल्स एक इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया में है। बेसिकली प्रसाद स्कीम के अंदर गवर्नमेंट ने ऑलरेडी 80 करोड़ रुपीस का डेवलपमेंटल एक्टिविटीज कर चुका है चामुंडी हिल्स में। अब ये डेवलपमेंटल एक्टिविटीज करने का मतलब क्या हो गया, नए नए इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटीज लेके आना। बेसिकली नए नए रोड्स आएँगे, नए नए बिल्डिंग्स आएँगे, ये सब हो गया ना इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट। अब ये इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट्स करना है वो भी एक हिली एरिया में, तो आपको पेड़ काटने पड़ेंगे। बेसिकली चामुंडी हिली एरिया का मैक्सिमम जो फॉरेस्ट एरिया उसे काटना पड़ेगा, तब जाके डेवलपमेंट होगा। अब ये सब करने की वजह से already last October and November में Chamundi hills witnessed a series of landslides, काफी लैंडस्लाइड्स देखने को मिला चामुंडी हिल्स में। और उधर के लोग बोल रहे हैं ये इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट की वजह से ये सब हुआ है। बेसिकली पेड़ काटने से सोइल इरोशन ज्यादा होगा। बेसिकली जैसे जैसे बारिश हो जाएगा, अगर पेड़ नहीं रहेंगे, हिल का जो टॉप एरिया है वो स्लाइड होगा ही होगा। तो यही हुआ है चामुंडी हिल्स में, ये उधर के लोकल लोगों का कहना है। तो अब गवर्नमेंट ने प्रसाद स्कीम के अंदर और 85 करोड़ रुपीस का डेवलपमेंटल एक्टिविटीज प्लान किए हैं। अब इसके अगेंस्ट है ये जो चामुंडी बेटा उलसी समिति, basically Chamundi hills and its environment को सेव करने के लिए उधर के लोकल्स का एक समिति है बेसिकली चामुंडी बेटा उलसी समिति। तो इन्होंने अब एक सिग्नेचर कैंपेन लॉन्च किया है बेसिकली पब्लिक सपोर्ट मस्टर करने के लिए, ठीक है। तो इन्होंने ये बोला है गवर्नमेंट को जितने भी न्यू प्रोजेक्ट्स आपने प्लान किया उसे बंद करो, क्योंकि आप चामुंडी हिल्स का ग्रीन कवर को बर्बाद कर रहे हो, पूरी इकोलॉजी के ऊपर एक थ्रेट बना रहे हो आप, ठीक है। तो यही है न्यूज़। ये, ये जो Save Chamundi Hills वाला कैंपेन है एक्चुअली काफ़ी सालों से चल रहा है, तो आप एक नया कैंपेनिंग शुरू हुआ है, बस वही न्यूज़ में आया है, ठीक है। तो पेपर 4 जनरल स्टडीज 3 में एनवायरनमेंट इंपैक्ट असेसमेंट में, paper 3 general studies 2 government policies and interventions and issues arising out of their implementation में ये पर्टिकुलर न्यूज़ आपको काम आएगा। अगला न्यूज़ है more cyclones in Arabian Sea in recent years. देखिए पिछले कुछ सालों में अरेबियन सी के ऊपर वेरी सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म्स की जो फ्रीक्वेंसी है वो इंक्रीज हुआ है। बेसिकली बार बार very severe cyclonic storms originate हो रहा है अरेबियन सी में। क्या होता है वेरी सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म्स? देखिए साइक्लोनिक स्टॉर्म्स को अपने स्पीड के हिसाब से क्लासीफाई किया हुआ है। उसमें फोर्थ हाईएस्ट कैटेगरी है वेरी सीवियर साइक्लोन, मतलब जिन साइक्लोन्स का स्पीड 220 किलोमीटर पर आवर तक पहुंचता है। अगर 220 किलोमीटर पर आवर से ऊपर पहुंचता है स्पीड तो इसे एक्सट्रीमली सीवियर साइक्लोन्स बोला जाएगा, ठीक है। तो ये जो वेरी सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म्स की जो फ्रीक्वेंसी है ये अरेबियन सी के ऊपर पिछले कुछ सालों में इंक्रीज हुआ है, ठीक है। ये डाटा लिया गया 1891 से लेके 2020 तक, तो इतने सालों में पिछले कुछ सालों में सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी देखने को मिला वेरी सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म्स में। पर इससे इंडिया का वेस्टर्न कोस्ट में ज्यादा नुकसान नहीं पहुंचा है। कहने का मतलब है जितने साइक्लोनिक स्टॉर्म्स ओरिजिनेट होता है अरेबियन सी में, इन सब का लैंडफॉल जो है मैक्सिमम टाइम में यमन कोस्ट में और ओमान कोस्ट में हुआ है। अगर लैंडफॉल इस तरफ होगा तो प्रॉब्लम हमारे लिए होगा, पर अरेबियन सी में जितने स्टॉर्म्स ओरिजिनेट होता है ना, इन मैक्सिमम का लैंडफॉल जो है ये यमन या ओमान कोस्ट में हुआ है, ठीक है। ये भी ये डाटा कह रहा है। ये सब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, इस तरह के स्टेटमेंट्स आपसे एग्जामिनेशन में पूछ सकता है, ठीक है। आप देखिए, however the eastern coast remain far more vulnerable to extremely severe cyclones. देखिए अरेबियन सी में वेरी सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म्स हो रहा है ना, और इसके मैक्सिमम लैंडफॉल कहां हो रहा है, यमन एंड ओमान कोस्ट में हो रहा है। अब हमारे बे ऑफ बंगाल की बात किया जाए, इधर तो एक्सट्रीमली सीवियर साइक्लोन्स हो रहा है, पर फ्रीक्वेंसी में कुछ इंक्रीज वगैरह नहीं हुआ है, वो सेम ही रहा है, ठीक है। तो extremely severe cyclonic storms Bay of Bengal में होता है और वेरी सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म्स की फ्रीक्वेंसी अरेबियन सी में इंक्रीज हुआ है। पर देखिए आपको पता है बे ऑफ बंगाल में जब एक्सट्रीमली सीवियर साइक्लोन्स होता है उसके लैंडफॉल हमेशा ओडिशा कोस्ट में रहता है, ओडिशा, आंध्र प्रदेश, चेन्नई, ये सारे कोस्ट में इंपैक्ट करते हैं। रिसेंटली भी चेन्नई में जो फ्लड्स वगैरह आया था ये आपको पता है। रिसेंटली साइक्लोन जावेद भी आया था, पर इसका इतना इंपैक्ट नहीं हुआ था फॉर्चुनेटली। आप देखिए On an average 60 to 80 percent of the cyclones developing over the North Indian Ocean. North Indian Ocean मतलब उसमें अरेबियन सी भी आएगा, बे ऑफ बंगाल भी आएगा। 60 to 80 percent of the cyclones जो डेवलप होता है उसका landfall loss of life and property में ही रिजल्ट करता है, ये बात तो आपको पता है। Low lying coastal belt of West Bengal, Odisha, Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Puducherry were more prone to the impact of this system. ठीक है, बे ऑफ बंगाल में जितने साइक्लोन्स ओरिजिनेट होता है इसके लैंडफॉल हमेशा हमारी तरफ हुआ है और काफी नुकसान भी हुआ है इंडिया को। ठीक है, तो देखिए पर number of death due to cyclones has decreased significantly. जितना डेथ होता है ना, पहले तो बहुत ज्यादा डेथ रिपोर्ट होता था, पर आजकल इतने अच्छे अच्छे वार्निंग सिस्टम है, इसलिए एक हफ्ते पहले हमें पता चल जाता है इस तरह स्टॉर्म आने वाला है, इसलिए हम इवैक्यूएट वगैरह करते हैं लोगों को। इसलिए डेथ जो है वो सिग्निफिकेंटली डिक्रीज हुआ है पिछले कुछ सालों में। ठीक है, इसके लिए क्रेडिट देना पड़ेगा हमारा इंडिया मीटियोरोलॉजिकल डिपार्टमेंट को under the ministry of earth sciences. ठीक है, एंड हमारा नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी बहुत अच्छा काम करता है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स बहुत अच्छे काम करता है। ठीक है, ये सब की वजह से डेथ की जो काउंट है वो कम हुआ है, राइट। अब देखिए क्लाइमेट साइंटिस्ट का कहना यह है, the most visible signs of climate change is rising ocean temperatures that is fomenting cyclonic activity. ये जो ग्लोबल वार्मिंग की वजह से जो एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स हो रहा है ना, बेसिकली ग्लोबल वार्मिंग मतलब उसमें ओशन टेम्परेचर भी इंक्रीज हो रहा है। ओशन टेम्परेचर जितना इंक्रीज होगा उतना ज्यादा ट्रॉपिकल साइक्लोन होने का चांस भी ज्यादा होगा। तो ये जो क्लाइमेट चेंज जो हो रहा है उसी वजह से ये जो फ्रीक्वेंसी है वो इंक्रीज हो रहा है करके क्लाइमेट साइंटिस्ट का कहना है। तो I hope I have been clear. दो तीन पॉइंट इंपॉर्टेंट है और एक बार मैं बता देता हूं, इसमें स्टेटमेंट्स ये सब बन सकता है। आपसे ऐसे पूछ सकता है कि अरेबियन सी में जितने ट्रॉपिकल साइक्लोन्स ओरिजिनेट होता है वो मैक्सिमम यमन एंड ओमान या फिर वेस्टर्न कोस्ट में जाके लैंडफॉल होता है, ट्रू और फॉल्स, ऐसा एक स्टेटमेंट आ सकता है ना। और ये भी आपसे पूछ सकता है Arabian Sea and Bay of Bengal के बीच में कंपैरिजन, मतलब कहां ज्यादा फ्रीक्वेंसी इंक्रीज हुआ है, ये भी एक स्टेटमेंट पूछ सकता है कि नहीं। तो इस तरह क्वेश्चन बनता है, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूं। ये दो तीन पॉइंट्स मैंने जो बोला आप नोट करके रख दीजिएगा। तो paper two general studies one important geographical phenomenon में, paper four general studies three disaster and disaster management में ये पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगा। अगला न्यूज है two years on CAA rules not notified. देखिए सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019 पार्लियामेंट में पास होकर दो साल हो चुका है, अब तक मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की तरफ से कोई नोटिफिकेशन इशू नहीं हुआ है। बेसिकली इस एक्ट के प्रोविजंस क्या है, रूल्स क्या है, इसके बारे में। बेसिकली ये आर्टिकल सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019 की पूरी जर्नी के बारे में, ठीक है। 2019 में पास होने के बाद अब तक इसका कोई नोटिफिकेशन इश्यू क्यों नहीं हुआ, गवर्नमेंट का क्लैरिफिकेशन क्या क्या है इसके बारे में। वैसे मैक्सिमम पॉइंट्स हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुका है, फिर भी आपका रिविजन हो जाएगा, ठीक है। इसमें कुछ अच्छे अच्छे पॉइंट्स है जो आपके एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव में इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान दीजिएगा। देखिए दोस्तों, सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल लोकसभा में पास हुआ था दिसंबर 9 2019 को, ठीक दो दिन बाद राज्यसभा में भी पास हो गया दिसंबर 11 को। इसके एक दिन बाद दिसंबर 12 को प्रेसिडेंट का सिग्नेचर भी मिल गया। मतलब इतने कम पीरियड में पूरा प्रोसीजर उन्होंने कंप्लीट किया था। दिसंबर 12 को प्रेसिडेंट का सिग्नेचर मिलने के बाद मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने एक नोटिफिकेशन भी इशू किया, पर वो नोटिफिकेशन में इन्होंने रूल्स एंड प्रोविजंस तो इशू नहीं किया। इन्होंने ये बोला कि हम rules and provisions of the act promulgate करेंगे जनवरी 10 2020 को। इतना बोल के मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की तरफ से एक नोटिफिकेशन आया था। इसके बाद अब तक कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की तरफ से। वैसे देखिए, ये एक्ट पास होने के बाद दिसंबर 2019 से लेकर मार्च 2020 तक हैवी प्रोटेस्ट एंड रियोट्स हुआ था और मैक्सिमम रियोट्स एंड प्रोटेस्ट हुआ था आसाम में, उत्तर प्रदेश में, कर्नाटका में, मेघालय में और दिल्ली में, जिनमें 83 पर्सन्स वर किल्ड। ठीक है, और मार्च 2020 के बाद ये प्रोटेस्ट थोड़ा बहुत कम हो गया था क्योंकि कोरोना वायरस पैंडेमिक आ गया था। ठीक है, इतना क्लियर है। आप देखिए सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के मेजर प्रोविजन के आप सबको पता ही है और एक बार मैं बता देता हूं। Basically 6 undocumented non Muslim communities को हमारे सिटीजनशिप देने का एक प्रोविजन है इसमें। तो बेसिकली पाकिस्तान से, अफगानिस्तान से और बांग्लादेश से नॉन मुस्लिम कम्युनिटीज जो है उनको सिटीजनशिप देने का एक प्रोविजन है सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट में, who entered India on और बिफोर दिसंबर 31 2014। ठीक है, 2014 दिसंबर 31 से पहले अगर कोई non Muslim undocumented communities India में माइग्रेट हुआ है पाकिस्तान से, अफगानिस्तान से और बांग्लादेश में, उनको सिटीजनशिप देने का प्रोविजन है। ठीक है, इसलिए तो इतना ज्यादा प्रॉब्लम हुआ था। आप देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट में बोलने वाला हूं। जब एक बिल पास हो जाता है लोकसभा एंड राज्यसभा में, इसके बाद प्रेसिडेंट का सिग्नेचर हो जाता है। बिल पास होने का 6 महीने के अंदर कंसर्न मिनिस्ट्री या डिपार्टमेंट को इन इस एक्ट के प्रोविजंस क्या है, रूल्स क्या है, इसके बारे में एक नोटिफिकेशन इश्यू करना होता है, तब जाके वो एक्ट इंप्लीमेंट होता है। ठीक है, 6 महीने का टाइम है, मतलब पार्लियामेंट में पास होने के बाद कंसर्न मिनिस्ट्री या डिपार्टमेंट को 6 महीने के अंदर पूरे रूल्स को फ्रेम करना जरूरी है, राइट। पर देखिए, अगर कोई मिनिस्ट्री या डिपार्टमेंट ऐसे कर नहीं पाता है 6 महीने के अंदर, तो उन्हें कमिटी ऑन सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन का अप्रूवल लेना पड़ता है, बेसिकली एक्सटेंशन मांगना पड़ता है। तो ये जो कमिटी ऑन सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन 3 महीने का एक्सटेंशन दे देते हैं एक ही टाइम पर, मतलब ऐसा नहीं कि पूरा एक साल का एक्सटेंशन दे जाएगा, वन टाइम थ्री महीने, थ्री मंथ्स का एक्सटेंशन दे देते हैं। तो आप सोचिए दिसंबर 2019 से अब तो दिसंबर 2021 हो गया, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स को कितना एक्सटेंशन मिला होगा। ठीक है, 7-8 एक्सटेंशन तो, एक्सटेंशन तो मिली, मिला ही होगा। वैसे गवर्नमेंट का क्लैरिफिकेशन क्या क्या है दोस्तों, ठीक है, ये जो कमिटी ऑन सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन से एक्सटेंशन जब लेगा उनको क्लैरिफिकेशन भी तो देना पड़ेगा। उनका कहना यह था कि ऑलरेडी इस एक्ट का constitutional and legal validity challenge किया हुआ है honourable supreme court of India में by governments of Rajasthan and Kerala. केवल राजस्थान एंड केरला ने पिटिशंस फाइल किया हुआ है अंडर आर्टिकल 131। आर्टिकल 131 क्या है दोस्तों? देखिए, the Supreme Court shall to the exclusion of any other court have original jurisdiction in any dispute between the government of India and one और मोर स्टेट्स। जब सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट्स के बीच में इस तरह कोई डिस्प्यूट्स होता है तो सुप्रीम कोर्ट अपना ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन यूज कर सकता है। तो ये हो गया ना बेसिकली केरला एंड सेंटर के बीच में या फिर राजस्थान एंड सेंटर के बीच में। इसलिए आर्टिकल 131 के अंडर इस एक्ट की कॉन्स्टिट्यूशनल एंड लीगल वैलिडिटी को चैलेंज किया है Kerala and Rajasthan state governments ने। ऑब्वियसली बात है दोनों नॉन बीजेपी रूलिंग स्टेट्स है, राइट। आप देखिए वैसे मैक्सिमम स्टेट गवर्नमेंट्स, मैक्सिमम नहीं बोलूंगा, जितने भी नॉन बीजेपी रूलिंग स्टेट्स है इस एक्ट के अगेंस्ट एक रेजोल्यूशन तो पास किया है। रेजोल्यूशन पास करना मतलब कुछ नहीं दोस्तों, मिलकर अपना एक कलेक्टिव डिसीजन बोल दिया कि हम इस एक्ट के अगेंस्ट है, ठीक है। ऐसे देखिए कौन कौन से स्टेट्स ने किया है, मेघालय, वेस्ट बंगाल, तमिलनाडु, केरला, पंजाब, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, जितने भी नॉन बीजेपी स्टेट्स हैं उन्होंने रेजोल्यूशन भी पास किया था, ठीक है। तो ये क्लैरिफिकेशन है गवर्नमेंट की तरफ से, क्योंकि अब तक इस एक्ट का फ्यूचर क्या है इसके बारे में कुछ पता नहीं, इसलिए हमने कोई नोटिफिकेशन इश्यू नहीं किया करके। बस वही है दोस्तों, paper 2 general studies 1 population and associated issues, paper 3 general studies 2 government policies and interventions and issues arising out of their implementation में पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगा। अगला न्यूज है sports top India's Google search. देखिए गूगल की तरफ से एक इंटरेस्टिंग डाटा रिलीज हुआ है। बेसिकली 2021 में इंडियंस ने क्या-क्या सर्च किया है, किन-किन टॉपिक्स के ऊपर सोशल मीडिया में बातचीत किया है, उसके बारे में एक डाटा है। वैसे टॉप टॉपिक्स रहा है sports, Covid nineteen and farmers protest. अब हम ब्रेकडाउन देखेंगे। देखिए Indian Premier League, ICC T twenty World Cup fill the top sports in overall list of queries on Google search. सबसे ज्यादा गूगल सर्च हुआ है इंडियन प्रीमियर लीग के बारे में and ICC T twenty World Cup के बारे में। अगर आप ट्विटर की बात करें, सबसे ज्यादा ट्वीट होने वाला हैशटैग्स जो है वो हैश कोविड नाइनटीन था और हैश फार्मर्स प्रोटेस्ट था, ठीक है। एंड ट्रेंडिंग क्वेरी लिस्ट की बात करें तो आईपीएल टॉप किया है, इसके बाद कोविन जो हमारा वैक्सीनेशन प्लेटफॉर्म है, फिर ICC T twenty World Cup, फिर Euro Cup, Tokyo Olympics, Covid vaccine. तो ये सब टॉप ट्रेंडिंग क्वेरी लिस्ट रहा है इंडियन कॉन्टेक्स्ट में। अब फ्री फायर करके एक गेम है तो वो सेवेंथ ट्रेंडिंग लिस्ट में आया है। पूरी दुनिया की बात कर रहा हूं, उसमें सेवेंथ ट्रेंडिंग लिस्ट में फ्री फायर गेमिंग एंट्री था। फिर इसके बाद कोपा अमेरिका, नीरज चोपड़ा, आर्यन खान, ये सब के बारे में भी काफी सर्चेस हुआ है। एंड इंटरेस्टिंगली अगर आप ग्लोबली देखोगे, पूरी दुनिया ये जानना चाहते थे ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंडिया के बारे में, बेसिकली क्रिकेट मैच के बारे में ही होगा, फिर इंडिया वर्सेस इंग्लैंड के बारे में और आईपीएल के बारे में। मतलब पूरी दुनिया में इस तरह की क्वेरी स्टॉप किया है गूगल सर्च लिस्ट में। पूरी दुनिया जानना चाहते थे कि ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंडिया के बारे में, इंडिया वर्सेस इंग्लैंड के बारे में, हमारा इंडियन प्रीमियर लीग के बारे में। फिर देखिए रीजनल सिनेमा में भी स्ट्रॉन्ग इंटरेस्ट विटनेस किया है। जय भीम करके एक मूवी है, इसमें सूर्या, एक तमिल एक्टर है सूर्या, उस एक्टर का एक मूवी है जय भीम करके। अगर आपने ये मूवी नहीं देखा हो तो मैं ज़रूर रिकमेंड करूंगा, बहुत ही अच्छी मूवी है, ठीक है, एक स्ट्रॉन्ग मैसेज डिलीवर करता है। तो मूवीज लिस्ट में जय भीम टॉप पोजीशन में आया है। इसके बाद Bollywood movie Shershaah, Radhe, Bell Bottom and Eternals. अगर आप ट्विटर की बात करें तो मोस्ट रीट्वीटेड ट्वीट कौन सा था? ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर पैट कमिंस ने यह ट्वीट किया था about his donation to COVID nineteen relief. ये ट्वीट सबसे ज्यादा रीट्वीट हुआ था। और मोस्ट लाइक्ड ट्वीट कौन सा था? जब इंडियन क्रिकेटर विराट कोहली ने अनाउंस किया था बर्थ ऑफ his daughter, ठीक है, तो ये मोस्ट लाइक ट्वीट थी। 2020 की बात करें तब विराट कोहली ने यह अनाउंस किया था अनुष्का शर्मा प्रेग्नेंट है करके, ठीक है, तो वो भी मोस्ट लाइक ट्वीट ऑफ 2020 था। जो भी है, आप देखिए गवर्नमेंट कैटेगरी में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने ये ट्वीट किया था। बेसिकली एक पिक्चर उन्होंने पोस्ट किया था, picture of him getting his first COVID nineteen vaccine, वो मोस्ट रीट्वीटेड पीस पोस्ट था बेसिकली गवर्नमेंट कैटेगरी में, ठीक है। एंड इन्होंने इंडिया को कंग्रेचुलेट किया था जब इंडिया गाबा में ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट जीते थे, तो वो मोस्ट लाइक ट्वीट था इस साल में, राइट। तो ये गवर्नमेंट कैटेगरी में। तो general studies one, general awareness में न्यूज़ आपको काम आएगा। आज का final news, international anti corruption day 2021। देखिए एंटी करप्शन डे ऑब्जर्व किया जाता है हर साल दिसंबर 9 को, to raise awareness against corruption and measures that can be implied to fight it. तो देखिए दुनिया भर में गवर्नमेंट लेवल में या फिर ब्यूरोक्रेटिक लेवल में जो करप्शन होता है उसके अगेंस्ट अवेयरनेस फैलाने के लिए एंड क्या-क्या मेजर्स हम इम्प्लाई कर सकते हैं इन करप्शन से के अगेंस्ट फाइट करने के लिए, तो ये सब के लिए हम दिसंबर 9 को international anti corruption day observe करते हैं। आप सबको पता है ये जो एक्ट ऑफ करप्शन है ये ऑल फॉर्म्स ऑफ सोसाइटीज में एग्जिस्ट करता है, मतलब कोई भी सेक्शन ऑफ सोसाइटी ऐसा नहीं है जो करप्शन से दूर है अभी के हिसाब से। तो ये सब बंद करने के लिए हम इस तरह एंटी करप्शन डे वगैरह ऑब्जर्व करते हैं, ठीक है। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, इस साल जो international anti corruption day observe हुआ था इसका theme your right your role say no to corruption. कभी-कभी एग्जामिनेशंस में इस तरह थीम्स भी पूछ लेते हैं, ठीक है, तो ये भी आप ध्यान दीजिएगा। जितने भी इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल डे है उसका थीम एक बार आप ध्यान दीजिएगा, राइट। आप देखिए history of international anti corruption day, October 31 2003 को यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ने एक United Nations convention against corruption adopt किया था, ठीक है। तो तब से इंटरनेशनल करप्शन डे ऑर्गेनाइज करता है। और कौन ऑर्गेनाइज करता है? यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम, जिसे हम यूएनडीपी बोलते हैं, ठीक है। तो देखिए ये जो इंटरनेशनल करप्शन डे के दिन जितने भी यूएन के एजेंसीज है वो एक साथ काम करते हैं to fight against corruption and discourage acts that can be that can facilitate the practice of corruption. तो बेसिकली करप्शन प्रैक्टिस को एंकरेज करने वाले जितने भी एक्ट हैं उसे डिस्करेज करने के लिए यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम ये international anti corruption day observe करते हैं, ठीक है। अब हम anti corruption campaign in India के बारे में देखेंगे। इंडिया का हाल क्या है। देखिए, एक ग्लोबल रैंकिंग हुआ था that measures the bribery risk in countries. कितने रिस्क है एक एक कंट्री में ब्राइबरी का या फिर करप्शन का। 2021 में इंडिया का रैंक 82 था एंड 2020 में India ranked at 77th position, ठीक है। मतलब 2020 में 77 था एंड 2021 में 82 था रैंक। अगर आप बांग्लादेश, पाकिस्तान और चाइना से कंपेयर करोगे, हमारा रैंक थोड़ा बहुत ठीक है, मतलब उनसे हमारी कंडीशन बेटर है करप्शन के मामले में। भूटान जो है एक ही नेबरिंग कंट्री हमारा जो हमसे बेहतर है सिक्सटी सेकेंड रैंक में, ठीक है। तो हमारा सेवेंटी सेवन पोजीशन है पर भूटान का सिक्सटी सेकेंड पोजीशन है, ठीक है। तो भूटान में करप्शन हमसे कम है। अगर आप countries with highest and lowest risk of corruption देखोगे तो सबसे ज्यादा करप्शन देखने को मिला है नॉर्थ कोरिया एंड तुर्कमेनिस्तान में, राइट। एंड लोवेस्ट देखने को मिला है स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में, जैसे नॉर्वे हो गया, डेनमार्क हो गया, फिनलैंड हो गया, इधर लोवेस्ट रिस्क ऑफ ब्राइबरी और करप्शन है, ठीक है। तो general studies paper one, international days, significance, ये सब में ये न्यूज़ आपको काम आएगा। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको थोड़ा बहुत सीखने को मिला होगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो और भी कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जिसके बारे में डिस्कशन होनी चाहिए वो भी। तो thank you for watching, bye bye, have a nice day.